क्लास 12 का जो प्रिविएस एर पेपर्स हैं उनका सेट नमबर 4 जो कि 2022 पुछा गया था सेट नमबर है 316EH तो हम लोग कुछ इस पर बात कर लेते हैं कुछ जनरल इस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं तो dear students जो आपका पेपर होना है वो तीन घंटे और 15 मिनट का होना है और maximum marks आपको इंगलिश में 100 मिलने हैं तो जो 3 जो 3 hours and 15 minutes है उसमें 15 minutes आपको मिलता है पेपर को पढ़ने के लिए जो आपका पूरा पेपर है A, B, C और D चार सेक्षन में divide होना है सभी question compulsory होने है और प्रत्यक प्रश्ण के सामने marks दिया हुआ है और जितने भी sit हैं उन सभी में सभी प्रश्ण को करना अनिवार है तो यह होगे आपका general instruction हम लोग section A की बात करते हैं जैसा कि हमने अभी बताया आपको A, B, C और D ये question paper पूरे चार सेक्षन में divide होना है तो जो पहला होगा हमारा reading section का होना है वो total 15 minutes contain कर 15 number contain करता है 15 number का इसमें से आना है तो इसको आप लोगे एक बार ध्यान से पढ़ने लगना है unseen passes dear students unseen passes जो कि आपका एक प्रकासे comprehension को read करता है आपका general study कैसा एक प्रकासे आपका समझ कैसी है आपका understanding छमता कैसी है वो इसके द्वारा read किया जाता है 15 number का idea students इसको हलके में नहीं लेना है तो चलिए question को एक बार ध्यान से पढ़ते हैं फिर इसके बाद उसका answer देते हैं तो पहले हम यहां तक का समझते हैं step by step लेके चलते हैं पढ़ते हैं पहले पैसे को early rising leads to health and happiness early rising leads to health and happiness सुबा उठना अच्छे स्वास्त और खोशी की तरफ ले जाता है अर्थाद जो व्यक्ति सुबा जल्दी उड़ता है वो जीवन में खोश रहता है और उसका स्वास्त भी अच्छा रहता है the man who rises late can have little rest in the course of day वो व्यक्ति जो देर में उड़ता है उसको दिन का आनंद लेने का बहुत कम समय मिलता है अर्थाद उसे rest करने का समय बहुत कम मिलता है anyone who lies in bed late is compelled to work till a late hour in the evening वो व्यक्ति जो morning में देर में उड़ते हैं उन्हें देर रात तक काम करके अपने काम को पूरा करना पड़ता है आगे बढ़ते हैं he has to go without the evening exercise उसे बिना evening exercise के ही जाना पड़ता है which is so necessary for his health जो कि उसके स्वास्त के लिए बहुत जरूरी है अर्थात उसको अपना काम करते करते इतना समय हो जाता है कि खापी करके तुरंद वो सो जाता है उसको evening exercise करने का समय बिलकुल नहीं मिलता जो कि स्वास्त के लिए बहुत अवश्यक है तो वो हस्वास्त कैसे रह सकता है आगे बढ़ते हैं in spite of all his efforts his work will not produce as good result as that of the early riser इसी कारण से उनका कार्य उतनाधिक प्रभावी नहीं होता है जितना की early risers का प्रभावी होता है आगे बढ़ते हैं the reason for this is that he cannot take advantage of the refreshing hour of morning और यही कारण है कि वह सुबह के ताजी हवा का सुबह के अच्छे घंटों का advantage नहीं ले पाते हैं लाब नहीं ले पाते हैं सुबह जल्दी में पाते हैं सुबह देर में उड़ते हैं तो सुबह का ताजगी जो सुद्ध ताजी हवा होती है उसका अनंदव लोग नहीं ले पाते हैं some people say that the quiet hour of midnight is the best time for working कुछ लोग बताते हैं कि जो रात का जो quiet hour होता है शान्त कुछ समय होता है अर्धरात्री का जो शान्त समय होता है ऐसा कुछ लोग बताते हैं कि वो काम करने के लिए अच्छा समय माना जाता है but I don't believe in it आगे बढ़ते हैं इसी प्रकासे आगे बताते हैं several great thinkers say that they can write best only when they burn the midnight oil उसी प्रकासे बहुत से thinkers भी बताते हैं बहुत से विचारक भी बताते हैं कि वे अर्धरात्री में आधी रात को जब light जला करके कुछ लिखते हैं तो सबसे अच्छा लिख पाते हैं आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं yet it is true to say that few men have a clear brain at night लेकिन यह सत है कि कुछ लोगों का अर्धरात्री में ही mind sharp काम करता है तेज काम करता है when the body needs rest जब बढ़ी को rest क्या उशकता होती है and sleep और need क्या उशकता होती है those who work at that time soon ruin their health लेकिन वे लोग जो देरात तक हमेशा काम करते रहते हैं अक्सर अपने स्वास्त को खो देते हैं and bad health must in long run have a bad effect on the quality of their work और जब यह स्वास्त लंबे समय तक गिरा रहता है अर्थात कोई विक्ति अगर लंबे समय तक स्वास्त रहता है तो निशित रूप से उनके कारियों पर भी इसका प्रभाव पड़ता है चलिए question number one देखते हैं इसी पैसे से related होना चाहिए why is early rising better than rising late सुबा जल्दी उठना देर में उठने से अच्छा क्यों है सुबा जल्दी उठना देर से उठने से अच्छा क्यों है देखे ये पहले ही line में दिया हुआ है early rising leads to health and happiness early rising leads to health and happiness और भी लिखा हुआ है the man who rises late can have little rest in the course of the day इतना आपको लिखना होगा यहां तक आपको लिखना होगा यहां से ले करके यहां तक आपको लिखना होगा this is the answer of question number one अगए देखते हैं question number B पढ़ते हैं question number B कहता है why do some thinkers burn the midnight oil बहुत से विचारक रात्री में lamp क्यों burn करते हैं रात्री में तेल क्यों जलाते हैं क्यों जलाते हैं अभी हम लोगों ने पढ़ा है several great thinkers say that they burn they can write best only when they burn the midnight mid oil कहता है several great thinkers say that they can write best only when they burn the midnight oil this is the answer of question number B आगे बढ़ते हैं question number देखें अपना C कहता है question number C को एक पर पढ़ियेगा what is the disadvantage of working at midnight midnight में working करने का disadvantage क्या है midnight में working करने का disadvantage क्या है देखें यहां पर लिखा हुआ है those who work at that यहां से नोड़ते हैं question एक बाद देखेंगा what is the disadvantage of working at midnight यहां से मिल जाएगा दोज से लेके चलते हैं तो काम बढ़ जाएगा यहां से दोज से लेते हैं इसको में अंडरलाइन करता हूँ पहले एक बार यहां से this is the answer of question number c question number d पढ़ते हैं एक बार question number d कहता है कि what are the possible advantage of the both morning hours and midnight hours morning hours और midnight hours में काम करने का advantage और disadvantage positive way में आपको बताना है positive way में आपको बताना है तो यहां से ले लिजे यहां से यहां से yes, very good मैं इसको पहले अंडरलाइन कर देता हूँ फिर आपको बताता हूँ चली, यहां से ले लेते हैं हम लोग यह yet से लेकर शुरू करते है yet it is true to say that few men have a great clear brain यहां से ले जेगा yet it is true to say that few men have a clear brain at midnight when the body need rest and sleep those लेकिन थ्रसावलिक दो those who work at that time soon ruin their health कहते हैं कि यह बास सत्य है कि जब रात में देर रात तक लोग काम करते हैं तो जो habit जिनका बन जाता है उनके लिए तो अच्छा होता है लेकिन कहीं कहीं इसका bad impact भी होता है यह इसका एक प्रकासे disadvantage भी है और advantage भी है advantage आप चाहे तो और उपर से भी ले सकते हैं advantage आप यहां से भी ले सकते हैं decline इधर से भी जोड सकते हैं जैसे early rising leads to health and happiness यहां से ले लिए और आप इसमें last में और था से जोड दो yet it is true to say that few men have a clear brain at midnight when the body needs rest and sleep यहां तक भी आप ले सकते हैं this is the answer of question number D and now come to the next question question number C has three parts the first part question ask which word in the passage is possible of noisy इसको देहां समझे which word in the passage is opposite of noisy noisy का opposite आपको बताना है do you understand यह noisy का आपको opposite बताना है noisy का opposite क्या होता आप उसको पढ़ेंगे आपको मिल जाएगा मैंने पढ़ा अभी मुझको मिला था quiet q u i e t quiet शांत मिला था ना भी quiet हां जो रात्री में शांत यहां पर देख लेते हैं let's किदर गया midnight के पास आपको मिलेगा ना यह मिला देखे ता यह मिला देखे भाइओ आपको मिला पर देखे पका रांप्रेद, आपको मिला था जांता है आपको जानना है तो मैं भी आपको बताता हूँ यह noisy का opposite यह लिखा हुआ है quite noisy means होता है sure goal और quite means होता है बिल्कुल शान्थ तो noisy का opposite क्या हो जाएगा noisy का opposite जाएगा quite, शान्थ चलिए आगे बढ़ते हैं उसी प्रकासे यह जो second number की बात कर लेते हैं ए का second question पुछता है substitute one word for the phrase in spite of in spite of को हम और क्या कह सकते हैं in spite of को हम instead of कह सकते हैं instead of भी कह सकते हैं यह ले दिजे in spite of को हम in state of भी कह सकते हैं के सिवाए के बजाए के अत्रिक्त होता है उसी प्रकासे चलिए यह नंबर की बात कर लेते हैं give the antonym of several several का antonym क्या होता है several means होता है कई several cantonyms हो सकता है some कुछ several means कई some means कुछ यह हो सकता है चलो तो यह हो गया आपका एक प्रकास unseen passes अब हम लोग question number 2 की तरफ आते हैं question number 2 को एक बार देखते हैं question number 2 कहता है इसको एक बार question number 2 को एक बार आप लोग ध्यान से समझ लिजे यह रहा question number 2 उपना section B portion जो की writing portion है अपना section B हमारा writing portion में आएगा writing में आएगा हो जिसका भी आपको 20 number मिलना है तो question के write an article on anyone of the following topic in about 100 or 100 to 150 words देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है आप इसमें से मैं इसको कराऊंगा नहीं इसको अपने से करना है आपको आप इसको खोज सकते हैं कहीं से भी इसको अपने से आपको try करना है चलिए यह है सामने जैसे पहला है India's performance at the Olympic game इस पर आप लिख सकते हैं एक title लिख सकते हैं इसे लिख सकते हैं आर्टिकल लिख सकते हैं importance of game at school इस पर भी आप लिख सकते हैं या फिर the role played by the doctor during the pandemic pandemic के दोरान doctors का क्या role हो सकता है या क्या role होता है इस पर भी आग एक title शेर्शक लिख सकते हैं अभी समय मिलेगा था हम लोग इस पर बात करेंगे तो अभी हम लोग आते हैं question number 3 पे जो grammar portion होगा उस पर हम लोग ज़्यादा focus करते हैं भी writing work आप लोग अपने कर सकते हैं अगला question जैसे अपने सामने हैं तोरा सा discuss कर लेते हैं थोरा सा 10-10 number कहा चुकी write related to the mayor of cooperation regarding disposal of soil waste जो soil waste disposal है इसके लिए आपको अपने यहां के mayor को एक letter लिखना है दूसरा question आप चाहें तो कर सकते हैं यह write related to the water work department complaining about erratic and polluted water supply in our locality आप अपने water work department को एक application लिख सकते हैं कि आपकी locality में जो water supply हो रहा है वो बहुत ही polluted है इसको लेकर का आप कर सकते हैं यह एक प्रकासी formal letter की 3D में आता है इसको कभी हम लिखवा देंगे भी हम लोग grammar portion की बात करते हैं सीधे जो की most important है आपके लिए important तो सभी है लेकिन grammar portion पर हम लोग अधिक focus किएंगे grammar portion में आपको पूरे marks मिलने हैं section C चलिए section C grammar portion है इसमें भी आपको 20 marks मिलने हैं जिसे पहला question आपके screen पर दिया हुआ है one who abundance his religious faith is an question आपको ध्यान से पढ़ना है वहाँ जो धर्म पर पूर्ण abundance करता है अथात पूर्ण विश्वास नहीं करता है एक होता है आस्तिक और एक होता है नास्तिक न one who abundance his religious faith is an तो पहले जो हमारे पास विकल्प दिये हैं हम इन विकल्पों की बात कर लेते हैं I think आप लोग आप question को अच्छे समझ गया होगे question कहना चाहता है one who abundance his religious faith is an विक्ति जो धर्म विश्वास पर या धर्म पर विश्वास नहीं करता है वो कहलाता है atheist कहलाता है या फिर apostate कहलाता है या फिर infidate कहलाता है या फिर optimist कहलाता है क्या होता है really आप लोग सही बता रहे हैं वो कहलाता है, ethist, रसात, नास्तिक, जो यश्वर पर बिल्कुल भी विस्वास ना करता, वो होता है, आस्तिक, और यहां पर एक और वर्ड लिखा हुआ आपके सामने, optimist, optimistic कौन होते हैं, जो आशावादी होते हैं जो positive thinking रखते हैं वो होते हैं चले question number B की बात करते हैं come to the next question अगला question पोच रहा है the phrase pick holes in pick holes in इसका मतलब क्या होता है pick holes in इसका मतलब क्या होता है pick holes in अर्थात नहीं कोई जगा है बहुत सुंदर चीज है उसमें आपको सुंदरता ना खोज करके उसमें कोई कमी खोजना वो क्या कहलाता है ये पहला अपसानी सही find fault with कमी की तलास करना वही नाम से याद रखे pick hole in अर्थात कहीं पर आपको hole देखना है कहीं पर फटा है की नहीं है अच्छा कितना है वो आपको नहीं दिख रहा है उसमें कमी क्या है उसको आपको खोजना है उसी को हम क्या बोलते हैं उसी को बोलते हैं find fault with चलिए उसी प्रकास से come to the next question question number C है इसमें कहता है the synonym of acute acute का synonyms क्या होता है acute means क्या होता है acute means होता है तेज कि बहुछ सारी word यहां पे लिखा हुआ यहां पर लिखा हुआ है हाँ यहां पर आपके सामने nicel लिखा हुए है इक्सिडेंट लिखा हुआ होँआ था अश्को ओर उपर कर लेते है लें कि नइस का ओफ यह मा लो है ग्सिडेंटल है several है severe है और curious है आपको इसमें से कौन सा सई लग रहा है synonyms of acute acute में इस होता है fast तेज curious जाएगे हैं आपका curious में भी होता है जिग्यासू और acute में भी एक प्रकासिव fast भी होता है और जिग्यासू होता है तो इसका सई अन्सर हो जाएगा ये acute हो जाएगा तो और जो हमारे पास विकल्प है उनकी बात कर लेते हैं जैसे nice means सबको पता है अच्छा ही है और severe severe means क्या होता है severe means होता है ये गंभीर severe means होता है गंभीर अच्छा severe का posit क्या होता है severe का posit होता है S-L-I-G-S-T slight severe means होता है गंभीर और slight होता है slight means क्या होता है जो हर चीज को हलके में ले लेता हो चलिए और और सब आपके सामने क्या लिखा हुआ है एक word लिखा हुआ है ये accidental accidental means क्या होता है akasmic कितने accidental PM एक movie है इतने accidental PM akasmic PM प्राइम मिनिस्टर तो overall हम लोगों ने जाना कि which is the right answer, curious is the right answer आगे बढ़ते हैं, question number D, question number D को एक बर पढ़िएगा question number D है, the driver stood at the extremist age of the rock which word in this sentence is an error, इस sentence में आपको कहीं पर कोई error मिलना चाहिए कहीं पर कोई error है, बताइए क्या error हो सकता है very good, जो extremist लिखा है न, extreme यह नहीं होता, कभियाद रखेएगा, extreme तो extreme का कोई degree नहीं होता, extreme अपने आप में ही service rest है, कुछ में word आपके सामने लिख दे रहा हूँ, जिसको आपको comparative और superlative degree नहीं बनाया जाता है, ठीक न, जैसे एक हो जाएगा आपका unique, यह, unique हो गया, unique हो गया, इसको हमेशा आपको simple में रखना है, आपको हमेशा base form में रखना है, positive form में रखना है, जैसे एक होता है, perfect, यह, लिख लिए न कहीं इसको बेटा, perfect, इसके बाद एक होता है, जैसे round, यह, round, और जैसे एक होता है complete, जैसे एक होता है complete, यह, complete, और हमारे सामने एक तो लिखा ही है, यह हमारे सामने एक लिखा है extremist नहीं होता है extreme होता है ठीक है न तो यहां पर कौन सी गलती है extremist नहीं होगा extreme होगा तो यहां पर second number गलत हो गया है चलिए अच्छा और आगे बढ़ते हैं e number की बात करते हैं अंगला question कहता e number में the antonym of virtue is अब इसमें option खोचते हैं virtue means क्या होता है virtue means equality good गुणवान रखती तो इसमें opposite खोजना है antonym खोजना है तो fraud यह भी नहीं होगा crime यह भी नहीं होगा wise wise means क्या होता है wise means होता है doosh wise means होता है doosh और virtue means होता है good तो गुण का opposite दोश तहां पर हो जाएगा wise वैसे wickedness होता है जो दुष्टता दुष्ट वेक्ति होता उसको wicked बोलते हैं wicked विग्ड नहीं wicked अगे बढ़ते हैं हम लोग question number five आपकी screen पर है इसको ध्यान से समझेगा question number five कहता है change anyone up the following into indirect speech आपको इसको indirect speech में change करना है जैसे पहला आपके सामने लिखा हुआ है he will say the student was lazy इसको आपको change करना है indirect narration में देखो he will say है हमने जाना था न यह हमारा reporting speech होता है और यह भाग हमारा reported speech होता है reporting speech reported speech यह दो भाग होते हैं direct narration के अब हमको देखना है हमने पढ़ा है कि यह reporting subject है reporting verb है reporting object यह क्या हो गया reported subject reported verb reported object इस प्रकास है में इसको करम में रखते हैं अधिक जानने के लिए playlist में मेरी एक मैरा थन वीडियो पड़ी हुई है narration को इसको आप देख लेंगे दो गंटे की है तो आपको narration विल्कुल cream cream सा हो जाएगा चले तो इसको देखते हैं he will say यह reporting verb हमारी future में है हमने पहाथ हा reporting verb present में होगी या future में होगी तो reported speech के tense को नहीं बदलना है कि यहाँ पर नहीं बदलना है तो he will say that यह क्या हो जाएगा he will यह he will say that इतना हो गया हमारा अब बचा क्या the student was lazy सिपचा आप लिख दो he will say that the student was lazy yes very good केवल आपको यहाँ पर that लगाना है means to say that यहाँ पर केवल आपको that लगाना है and everything will be same to same clear na चली आगे बढ़ते हैं अच्छा इसी पर हमें करना सिर्फ पेख है लेकिन हम यहाँ पर दोनों को लेके चलते हैं जिसे दूसरा लिखा हुआ है दूसरा हमारे सामने लिखा हुआ है यह he said we cannot be quite happy in this life we can we cannot be quite happy in this life अब देखो यहाँ पर यह reported अब यहाँ पर हमारा जो subject है वो past tense में है जब reporting work past tense में हो subject नहीं reporting work जब reporting work हमारी past tense में होगी तो reported speech का tense बदल जाएगा अब बदलेगा कैसे वो आप लोग जानते हो हम लोग जानते हैं present के चारों को past के चारों में जैसे present definite बदलेगा past definite में, मेरे साथ बोलेंगे present continuous बदलेगा past continuous में, present perfect बदलेगा past perfect में, और present perfect continuous बदलेगा past perfect continuous तेंस, उसी प्रकार से past definite, past perfect में, past continuous, past perfect continuous में, future का shell को should में और will को would में change करते हैं, कब change करते हैं, तब change करते हैं जब reporting verb past tense में होता है, अब दिखे, he said, यहाँ पर that लगा दिया, इतना तो आपका सही है, हमने he said that लगा दिया, he said that, we cannot do, अब देखो we है, we हमने pronounce अमधी परिवर्तन पहा था, क्या पहा था, son by 123, ये, one में क्या, i और we होता है, two में you होता है, three में he shared दे और कोई भी nouns of third person में आते हैं, ठीक है न, चलिए, तो जानते हैं आगे, that तक हम लोग पहुँच गए है, we है, we कौन सा है, I or we first person बदले का reporting speech के subject के अनुसार, he है, चुकि we हमारा plural में है, तो he का plural क्या होता है, they हो जाएगा, ये they लिख दिया हमने, अब देखो can not है, can not को हम लोग लिख देंगे, ये, could not, ये हो जाएगा, they could not, अब आगे चुप चाप उसी को लिख दो, they could not be quite happy in, और this को हम लोग change कर देते हैं, that में, तो overall हमारा क्या हो गया, ये हो जाएगा, he said that, they could not be quite happy in that life, clear, हम लोग अब combine करते हैं, question number five के, इस portion पर आते हैं, इसको बहुत साथानी से पढ़ना है, इसको हमको synthesis करना है, two marks का ये भी पूछता है, combine anyone of the following as directed, जैसा की directed किया गया है, निर्देशित किया गया है bracket में, उसकी मदद से आपको इन sentences को combine करना होता है, जैसे पहला sentence आपके screen पर लिखा हुआ है, the battle was over, युद्ध खत्म हो गया था, dynamics withdraw, और इनमीज अभी वापस हो गया थे, चले गया थे, अब इसको हमको change करना है, इसे हमें combine करना है, याद रखेंगे students, जब ऐसी स्थितिया जैसे यहां पर was लिखा हो, तो उसी को हम चुपचाप क्या कर देते हैं, being लगा देते हैं, अब sentence को बनाए, the battle being over, कॉमा लगा देंगे इसको, the battle being over, then me withdraw, clear है न, the battle being over, then me withdraw, guarantee है कि एक question इस प्रकास जरूर दिया होगा, जहां पर भी is हो, या वास दिया हो, उसको हम चुपचाप वहां पर being लगा करके, जहां बीच में full stop लगा हो, वहां पर कॉमा ल clear है न, इसको, बिल्कुल short cut trick आपको बता रहा हूँ, उसको बहुत नियम पर जाने के जरूरत नहीं है, नियम पर जाओगे तो 15 दिन की एक topic है, मातर दो number के लिए, समय नहीं है अपने पास, चली, अच्छा, इसी प्रकास से हम दूसरा number देख लेते हैं, second वाला है, he gave up trying, उसने try करना छोड़ दिया, और he could never give satisfaction, उसे कभी satisfaction नहीं मिला, उसे कभी satisfaction नहीं हुआ, अब दिखो, he gave up trying, अब हमको बनाना क्या है, इसमें complex sentence बनाना है, हम चाहे तो यहाँ पर as का प्रयोग कर दें, हम चाहे तो यहाँ पर since का प्रयोग कर दें, he gave up trying, as, जैसा की he could never give satisfaction, उसे कभी satisfaction नहीं मिला, जैसा की ऐसा है, ठीके न, यहाँ पर हम चाहे तो since का प्रयोग कर दें, हम चाहे तो यहाँ पर as का प्रयोग कर के बना सकते हैं, यहाँ इस तरह से हम असाने से two marks गेन कर सकते हैं, section C वाले portion की तरफ आते हैं, इसमें आपको transformation chapter 3 grammar का chapter 3 transformation करना होगा, you know what is transformation, रोप, बदले, लेकिन उसके भाव में परिवर्तन ना हो, चलिए, समस्ते हैं, change anyone of the following as directed, इसे पहले वाले को change करना है, compound sentence, compound sentence समस्ते हैं, इस टक्चर के अधार पर हम लोग बात करें, तो sentence तीन प्रकार का होता है, simple sentence, complex sentence और compound sentence, simple sentence में क्या होता है, simple sentence में एक, एक ही finite verb होता है, जबकि अगर complex sentence की बात करें, तो इसमें एक principal class होता है, और एक, और या एक सधिक subordinate clause होते हैं, अगर हम compound sentence की बात करें, तो इसमें एक principal class होता है, और एक या एक सधिक coordinating clauses होते हैं, ठीके न, चलिए, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, समस्ते है हैं पहले इस पहले वाले को देखते हैं ये besides making a promise he kept it besides making a promise he kept it मलब promise करने के साथ साथ उसने इसको पूरा भी किया इसको आपको change करना है compound sentence में बिल्कुल change कर सकते हैं आप इसमें not only but also पड़े हैं ना इसी को change करना है हम लोग इसको बना देंगे he not only made a promise but also kept it लिख के बताता हूं यह हो जाएगा he not only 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 he not only made a promise but also kept it clear है ना चली उसी प्रकास से हम लोग second number की बात कर लेते हैं second number में क्या है did he not tell you इसको पैजिवाइस चेंज करना है एक्टिवाइस में क्या होता है subject, verb और object का करम चलता है ना लेकिन जब हम लोग पैजिवाइस में आते हैं तो पैजिवाइस करम क्या होता है subject को object बना देते हैं फिर इसके बाद हम लोग helping verb लाते हैं फिर वर्ब की third form लिखते हैं और फिर by के साथ last में हम लोग subject को लिखते हैं object के रूप में लिखते हैं रखेगा इस क्रम को चलिए तो क्या लिखा हुआ है did he not tell you जब इसको हम लोग बनाएंगे तो क्या बन जाएगा ट्राइ करिए एक बार सब लो इसको ट्राइ करते हैं तो पहले तो हम जाए इसको माले इसको हम अभी हटा देते हैं माली जे यहाँ पर he he did not tell you ले ले लेते हैं तो पहले you आएगा न लेकिन हम जानते हैं you के साथ हमको वर लगाना होता है तो पहले वर लगा देते हैं यह वर you not told by him लास्ट में question mark लग जाएगा वर you not told by him इस प्रकार से बनाना है चोलो section D की तरफ आते हैं section D ध्यान से समझेगा section D क्या कहता है section D की बात करते है section D ध्यान से समझेगा लिखा correct anyone आप दो following sentence किसी एक sentence को हमें correct करना है sentence करना समझते हैं कहीं कोई error mistake होगा उसको हमको error spot खोजना होता है इसमें से जिसे sentence को पर यह the man disappeared after he has committed a murder the man disappeared after he had जब sentence past tense में है तो इसको भी past tense में रखना होगा ना he had committed a murder यहां पर क्या हो जाएगा has की जगा पर क्या हो जाएगा had हो जाएगा यह has की जगा पर had हो जाएगा चलो उसी प्रकास से second number देखते हैं लिखा हुआ है being a rainy day we did not go out अब इसको सही करना being a rainy day नहीं होता है as it was rainy day being को हटा देंगे हम लोग यहां पर लिखेंगे as it was अब आगे लिख दो as it was rainy day we didn't go out as it was rainy day we did not go out इस प्रकार से इसको हम बना लेते हैं इन अमबर क्वेशन को देख लेते हैं यह भी two marks का है लिखा हुआ है use any one of the following pairs of words in your own sentences आपको sentence बनाना है इसमें ठीक है ना आपको sentence बनाना होगा sentence बनाना समझते हैं न सभी लोग हम चलो जिसी पहले लिखा हुआ है हमारे सामने लिखा हुआ है पहले लिखा हुआ एक्सेस पहले लिखा हुआ हम इसको देख टच करके पहले लिखा एक्सेस एक्सेस मिस क्या होता है एक्सेस मिस होता है पहुँच पहुँच समझते ना एक्सेस कोई चीज की पहुँँच हमारी पहुँच प्रधनमंत्री तक है जैसे जैसे वहां पर समय पर पहुँचना जरूरी है या वहां समय पर पहुँचना आसान है पहले इसी को ले लेते हैं इसका sentence एक बना कर देखते हैं जिसे कर बन जाएगा it is access there it is easy there it is easy to access there in time हो चकता है लिख सकते है हम लोग it is easy to access there in time it is easy to access there in time time वहाँ पर समय से पहुंचना आसान है तो पहुंच हो गई हमारी वहाँ तक के लिए न जैसे इसी प्रकार से दूसरा देखते हैं इन में आपको अंतर बताना है access access में इस क्या होता के तना हाँ चीज का access अच्छा नहीं होता है हाँ चीज की अती अच्छी नहीं होती है जिसे एक्सेस आफ एवरिफिंग इस हार्मफुल एक्सेस में इस क्या होता है अती यह अतिरिक्त जिसी लिख सकते हैं आप लोग यह access of everything is harmful यह access of everything is harmful हर चीज की जो अधिक्ता है वो harmful होती है नुकसान दायक होती है चलिए दूसरा इसमें साब को सिर्फ एक्छी करना है आप माले इसको करया है तो आपको इसको करने के जरोत नहीं है लेकिन फिर भी हम चुके exam में तो वह विखलब पर रहेगा लेकिन लोग false प्रैक्टिस कर रहे बीफिन है इसके के रूप में कार करता है और ए了 करें हम लोग एफट और एफट दूना एकसी चीज है किमें इस भी होता है प्रभाव में करते हैं या किसी PARIK के लिए होता है चेंज लाने में होता है तो है एंपोर्टेन्ट है टुरा या तुह है वैं इनवाफे परिंपक्त on something, इसके लिए करते हैं, to have an impact on something, अर्थात कोई चीज में प्रभाव बनाने के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं, अफेक्ट का प्रयोग करते हैं, प्रभाव, और जो effect होता है, EWF ECT effect means एक प्रकास effect क्या है effect है यह noun effect जो है noun का कार करती है, यह क्या करती है, result of an action की बात करता है, result of an action की बात करता है, या रहेगा result of an action किसी कार का परणाम की बात करता है, किसी कार के परणाम शो हो रहा होगा, तो हाँ पर effect की बात होती है, लेकिन कहीं पर अगर परिवर्तन या चेंज वाली बात आएगी या impact on something वाली बात आएगी तो हाँ पर हम AWF ECT affect की बात करते हैं तो sentence मनाते हैं इस अभी का जिसे पहला sentence हम लोग ले रहते हैं affect की बात करते हैं तो हो जाएगा लिख सकते हैं हम जैसे your diet affect your health जैसे your diet affects your health your diet affects your health आपकी जो diet है आपके स्वास्ते को प्रभावित करती है यह क्या होगे आप एक प्रकासे impact on something किसी चीज में प्रभाव लाना होता है और यहाँ पर effect जो है affect किसका कारे कर रहा है effect यहाँ पर एक प्रकासे verb का कारे कर रहा है दोसरा हम लोग लेते हैं effect effect में इस क्या प्रभाव जिसको noun की रूप में हमको यूज करना है इसको हम यूज कर सकते है जैसे कई movie में effect डाला जाता है जिसे उसके परिणाम में काफी अच्छा प्रभाव पढ़ता है हम लोग लिख सकते हैं जिसे इस special effects in movie today are added by computer लिख के बताते हैं आ जाएगा ने इतना जैसे दो special effects in movies today are added by computer क्या हुआ the special effects in movies today are added by computer तेहां पर हमने क्या देखा effect की बात हो रही है यहां पर result of an action की बात हो रही है ठीक है ना clear आगे बढ़ते हैं चलिए यह जो translation इसको मैं एलग से एक छुटा सा वीडियो बनाकर पांच मिनिट को आपको समझा दूँगा लिए तो वीडियो अपना बहुत लेंदी हो जाएगा literature portion की थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग क्यों एक five minute की class और बची में क्यों describe कर दूँगा बस थोड़ा करके समझना है बस आपको जिससे लिखा हुए what is the reason that made M. Hamill declared that the lesson which he was going to teach on that fateful day was to be the last lesson क्या reason ऐसा था जिससे M. Hamill को मालूम चलता है कि वह lesson उनका last lesson है क्योंकि जो notice board पर जो bulletin board पर show हो गया था जब bulletin board पर लिखा हुआ था वहां पर भीड़ भाड़ लगी हुई थी वहां पर actual में बताया गया था कि वहां पर अब जो है French language नहीं प्रहाई जाएगी वहां पर जर्मन टीचर आएंगी जो दो स्टेट हैं उन दो स्टेट्स को जर्मन को दे दिया गया है और लॉरेंस जो दो डिस्टिक थे इनको और इसी के अंदर उनका स्कूल पढ़ता था तो उनको यह नोटीस आ गई थी कि आज के दिन ही आज पूर आज रात तक यहां से आपको और लॉरेंस को छोण करके आपको यहां से चल जाना है अब यहां पर फ्रेंच लेंग्वेज नहीं बोली जायेगी यहां पर जर्माल लेंगवेज बोली जायेगी थी तो उनको यह चीज़ का म՞ूं चल गया था बहास ओंगया था कि आज मेरा अंतिम पार्ट है इसलिए अंतिम पार्ट उन्हों ने अपनी सारी बाते बच्चों को बताए थी क्लास भी लिया था और मोटिवेशनल बात भी बताए थी उनको इसलिए तो गाउं के बहुत सारे बुजर्ग लोग भी आकर कि उनके क्लास में बैठे हुए थे ना प्रहा था आप लोगों ने मैंने इसको करवाया था long question short question अभी ते short question वाली बात हो रही है short question आपको 40 word में answer देने है 2 question करने है ठीक रहेगा न 4 question दिये रहेंगे इसे इन में से कोई एक करना है फिर इन में से कोई एक करना होगा आपको ठीक चलिए देखते हैं फिर इसी प्रकास से अत्मा वाला देख लेते है what made the peddler think that he had indeed fallen into a rat trap जो peddler था उसे का मालुम चलता है कि वो अपने ही rat trap में फंस गया है जब वो चोरी करकर के जो 330 क्रोन ओर थे ना उस old man के milkman के पैसे ले करके वो जंगल के रास्ते से होकर जा रहा था उसने क्या सोचा था जब याद करो जब सुरुआत्मी जब चल रहा था तो उसके मन में चानक suddenly an idea struck in his mind that the word is in the word is big rat trap in itself संसार अपने आप में एक बहुत बहुत सा rat trap है अर्थात चुहेदानी है क्योंकि जो वाहे अकरशन है लोब है लालाच है लोग उसी में फंसे रहते हैं और अंते में उसी में फंस करके मर जाते हैं तो वो अपना एक प्लान बनाता है कि मैं एक ऐसा rat trap बनाऊंगा जिसमें मैं लोगों को अकरशित करूंगा और लोग इसमें फंस करके नश्ट हो जाएंगे और उसको इस बारे में सोच कर बढ़ा अच्छा लगता है क्योंकि संसार में अधिक तक आज तक उसे किसी ने सुख नहीं दिया था शांती से बात नहीं किया था उसके साथ खुशी से बात नहीं किया था हर वेक्ति उसको परिशान करता रहा है इसलिए उसको जब यह प्लान आता है ना कि मैं संसार जुमें एक रैट ट्रैप की तरह अच्छा सा संदर सा बनाऊंगा और सबको फंसाऊंगा और सबको कश्ट दूँगा जब कश्ट वाली बात आती उसको बड़ा अच्छा लगता ह और आज तक मुझे कश्ट दिया है और अब मेरे पास एक मौकाय संसार को कश्ट देने का लेकिन जब वो उस रात्री में एक किसान के आहां रुकता है एक बोढ़े व्यक्ति के हां रुकता है तो वहां भोजन भी खिलाता है वो लेकिन जब सुबा होती है तो वो 30 क्रण औ तो कहींने कहीं मुझको पकड़ लिया जाएगा जंगल चो्टा सा ken Yale चलता रहूंगास पार निकल याओंगा। लेकिन वह किसमें फंस जाता है निकल यह नहीं पाता है भूखवा प्यासा अधेरा हो गया था तब उसने सुचा की जो जिस जालमें मैं संसार को फसाना चाह रहा था उसी जाल में तो मैं खुद फस गया हूं जिस प्रकार से चुहे को फसाने के लिए कोई खाने की चीज रखी आती है उसी प्रकार से मुझे फसाने के लिए उस बोढ़े व्यक्ति के घर में 30 क्रणों और 30 रुपए रखे गए थे मैं उन पैस क्रणेशन डस्ट ऑथर अफिक्ट फार दो चिल्डरें नौट वीरिंग फूट फूट वियर बताते है ना जो फूट वियर जो जो बच्चे लॉष्ट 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 चाइल्ड गाना यह किसमें का है सेकेंड लेसन कहना हूं खोया हुआ बच्पन लॉ बच्चें चाइल्ड का है ना इसमें से जिसमें बताया गया है कि वो बिना मूरा ना भी चलते थे विसके बारे बताया गया है कि एसा उनका का रोजी था थै। उनका प्रचला नहीं था जबकि उनकी मजबूरी थी ना उस अब सूज ना पहनना चपल ना पहन पाना इसको देख लेते हैं वाट प्रॉंप्टेट गांधी जी टू अर्ज दो डिपार्चर आफ द ब्रिटिश ये इंडिगो से लिए गया है ना इसको आप खोजिए आपको मिल जाएगा हम लोग क्वेशन नमबर एट की बात कर लेते हैं क्वेशन नमबर एट में क्या कहा गया है क्वेशन नमबर एट की बात कर लेते हैं question number 8 A और B में से कोई एक ही करना है आपको long में है या आपका 80 word में आपको इसको लिखना होगा इसको आपको about 80 word में लिखना होता है जिसे पहला question है on what ground did English owner of indigo plantation demand compensation for the share groupers share groupers से जो है compensation के रूप में हर जाने के रूप में जो इंग्लिश ओनर थे वो क्या किसकी demand करते हैं यह याद करो indigo से इसको लिया गया है इसको आप लोग करिएगा ट्राइ करिएगा और हम लोग बी की बात करेंगा how did the incident at the YMCA pool affect Douglas जो Douglas इनको तैरना नहीं आता था ना जब छोटी सी घटना होती है तो कैसे उन वह बिल्कुल पानी से डर जाते हैं पाइनली वह ट्रेनर को बुला करके ट्रेनिंग लेते हैं और तैरना सीख जाते हैं और अपने इस डर पर overcome करते हैं जीत हांसिल करते हैं पढ़िएगा इसको डीप वाटर में आपको मिलेगा यह चीज हम लोग तो बात कर लेते हैं स्टेंजा की बात कर लेते हैं यह स्टे वेरी गुड तो यह क्वेश्चन नमबर अपना नाइन हो गया ना क्वेश्चन नमबर नाइन हम लोग एक बार देख लेते हैं फॉर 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 मगस्टी वेप्स इस चिल्ड्रेंस फेसे इस लाइक रूटले स्वीट्स यादा रहा ने कुछ कुछ आप लोग इसको आप लोग फॉर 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 मगस्टी वेव इस चिल्ड्रेंस फेसे इन बच्चों के चेहरे बहुत दूर हैं फॉर फॉर मगस्टी वेप्स न इन हमाओं के जोंकों से इन बच्चों हम एक येस फिर से एक बार इसको देख लेते हैं अच्छा केते हैं न फार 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 फार्म गस्टी वेव्स इस चिल्डरेंस फेसे लाइक रूटलेस वीड्स दो हेर वास तॉर्ण रूंड देर पोलर तॉल गरल विथर वेट दाउन है दो पेपर सीमिंग वैस वित रैट्स स्टंटेड अनलकी हेर आफ ट्विस्टेड बोन्स रिसाइटिंग वादर्स गैनर्ड डिजीजेज लेशन फ्राम हिस टेस्क इसको हम लोग पढ़ते हैं एक बार ध्यान से पहले तो आप से में पूछूंगा कुछ क्वेशन आप लोग इसमें जवाब दीजेगा नहीं प पहले कोशिछन किया कहता है वाती őस रंट्रस्ट इंफसाईज डबाई फ्रेज गस्टी वेव एन रूट्लेथ स्वीध इससे आप सिय आप क्या समय अ मघं घंगस्टी वेव से आप सिमक्ग्न और दूसरा क्या है यह रूटुलेस शीड से आप क्या समय ते हैं रूट्ल रूटलेस वीड से पहले बताईए रूटलेस वीड से आप क्या समझते हैं रूटलेस वीड एक प्रकासे बीना जड़के खर पत्वार इससे आप क्या समझते हैं रूटलेस वीड बीस बीना जड़के खर पत्वार अथा तक्या दो्स ड्यट और अन वान्टेड लिखे लिजे इसको पहला इसको लिख वा देता हूं मैं दूज कि Exacttr कि अन्वांटेड ये दोज that are unwanted इसके बाद दूसरा ले लेते हैं दूसरा अपना इस वर्ड रिखा वह से किस्के वेव में इसको बोल देता हूं लोग लेकिलेंगे घस्टी वेव में इसक्या होता है से कितना बाहर का ज्योकार थाज जो विकति न कि गाव में दूर रहता है उसको बाहर की हवाओं का परभाव नहीं पढ़ता उसके शहर में किस प्रकार का जलवा चल लहा है उससे काफी दूर है इसलिए इसे बात किया गया है आप लोग लिख सकते हैं इसमें जैसे जैसे इट इस यूज एज एक प्रकासे मिटाफर के रूप में इसक metaphor and refers to the lively and energetic aspect of child's life which is lacking in the faces of the children mentioned in the past है न इसका आप लोगे एक बार फिर से replay करके देख लिजेगा समझ लिजेगा हम आगे बढ़ते हैं इसी का question number B की बात करते हैं what is the figure of speech in the expression child's face like rootless weeds देखो फिर वही से आ गया न rootless weed और child's face में एक बार फिर से इसको बात कर लेता हम फिर से एक बार में समझा दूँगा इसमें क्या यूज़ किया गया है पहली बात इसमें like use किया गया है न like use किया गया है न like rootless weeds के simly का प्रयोग किया गया है इसमें कौन से figure up speech चूज़ किया गया है इसमें simly figure up speech use किया गया है क्या simly figure up speech जहाँ पर भी so like as का प्रयोग हुआ हो वहाँ पर निश्चत रूप से simly figure up speech का प्रयोग किया जाता है अगरा question इसे में what is meant by stunted और unlucky hair of twisted bone stunted means क्या होता है stunted unluckily hair of twisted bone इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब जाये कर डियर स्टुएंस unpleasant looking लिख देते हैं अच्छे unpleasant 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 looking the boys had inherited disease लिख दें unpleasant looking the boy लिखेगा अच्छे यहाप पर देख लेना the boy English लिख राऊ ना the boy has inherited disease disability लिख दू disability disability यह हो गया इस प्रकास से क्या समझें इसको unpleasant looking the boy has inherited disability अर्थाद जो बच्चे हैं वे एक प्रकास से unpleasant looking दिख रहे हैं अर्थाद बहुत ही दुखी दिखाई पौर रहे हैं और जो उनका दुबला पतला शरीर है उनका जो शरीर टेढ़ा मेढ़ा है उनके जो हाथ पैट टेढ़े मेढ़े हैं वे एक प्रकास से inherited disabilities है अर्थाद उनको विरासत में मिली हुई disabilities हैं विरासत में मिली हुई कमिया है तेहां पर इस प्रकार से बात किया गया है अब लोग कोशन नमबर टेन की बात कर लेते हैं कोशन नमबर टेन में आपको सेंट्रल आइडिया करना होगा माई मज़रेट 66 कर सकते हैं की इंक इसको आप लोग अपने से ट्राइ करेंगे इसके बाद हम लोग आते हैं इधर 11 नमबर क्वेश्चन क्वेश्चन नमबर 11 एक बार दीखें आप लोग क्वेश्चन नमबर 11 हम इस पर क्यों डिसकर्स कर रहे हैं यह लिखाने वाला काम नहीं सब लिखाया जा चुका है फ्रेंड आफ चैरली टेल हिम वें चैरली टोल्ड हिम अबाउट थार्ड लेवल एड ग्रैंड सेंटर स्टेशन जब ग्रैंड सेंटर स्टेशन के बारे में चैरली अपने फ्रेंड को बताता है जो साग्रेटिस्ट फ्रेंड था वो क्या बताता है साग्रेटिस्ट फ्रे में इस चीज को देखा होगा रियलेटी में कोई थार्ट लेवल इसी चीज नहीं होती है है ना इसी बात की थी ना उसने उसी प्रकासे अगला कोशन देख लिजेगा बी नंबर कहता है किस प्रकासे अगली कोई राइगर कोई गरते हैं। 100 tiger was the tiger that killed him actually it is true that he was made of wood but he became the cause of his death जब उसमें अपने बेटे के लिए खिलोने की रूप में बर्थदे के लिए लेकली का tiger खरिदा और उसका एक कील उसके हाथ में चुप जाता है और इस प्रकास से उसे टिटनस होता है और वह है उसके मिलत्यू का रिजन बनता है हालाक उसने 99 tigers bravely एनिहाव मैं तो bravely ही कहूंगा उसने मारा था लेकिन अंतियम जो समवा टाइगर था जो उनके बारे में prediction की गई थी जो उनके बारे में भविश्वारी की गई थी वह वास्तों में चत सावित होती है न पढ़िये गए इसको एक बार आप लोग तो आज के इस सेट नंबर फोर का लास्ट क्वेश्चन तक हम लोग पहुँच गए हैं क्वेश्चन नंबर 12 क्वेश्चन नंबर 12 कहता है एंसर एनिमान आप दो फॉलेंग क्वेश्चन इन बाउट एटी वर्ड सेवन मार्क्स का होना है बच्चों जिसे ट्रेक दो बैग्राउट अब दे स्टोरी दैनिमी एन हाउ इड क्रिएट डिफकल्टी फोर डॉक्टर सदाव रखकी एन इस वाइफ आपको इस दैनिमी के बारे में एक समरी लिखना है कहानी की समरी लिखना है जिसमें आपको बताना है कि ऐसी कौन सी घटना घटती है जिसमें Dr. Sadao जिसका नाम Hawk Sadao Hawk की पूरा नाम था न और उनकी wife दोनों खत्रे में आ जाते हैं Difficulty में आ जाते हैं तो आपको पुरा summarize करना है मैंने उसको Already playlist में डॉल रखा इसको आप लोग देख लेजेगा इस question को देख लेते हैं How does Jack end his latest story about Roger Skunk याद करो Roger Skunk बार-बार बदल जा रहा है रहा है रोजर भी रहते हैं और skunk कोई ने कोई animals का नाम रख दिया जाता है उसका smell कैसे शरीर से smell आ रहा होता है न तो यह संबंदी question आप लोग करना है तो ठीक है इसको आप लोग अच्छे से prepare करिएगा तो set number four जिसमें से grammar portion हम लोगों ने touch किया है इसको एक बार फिर से आप लोग वाच करिएगा और एक rough copy लेके बैठिएगा फिर से पूरा पूरा note down करिएगा जहां पर कोई problem होती है comment करिएगा मैं उसको समाधान करने का प्रयास करूँगा तो मिलते हैं इसी प्रकासे नए set के साथ set number five के साथ अपता के लिए thanks for watching the video जैहिंद वंदे मातरम